इस क्वेश्चन में हमें ये प्रूव करना है। यहाँ पे हम पहले एल एच एस सॉल्व करते हैं। ये कुछ मेरा ऐसे है, मैं न्यूमरेटर अलग डिनोमिनेटर अलग सॉल्व करता हूँ। न्यूमरेटर है मेरा कुछ ऐसे, साइन की टर्म्स ऐड हो रही हैं, यहाँ पे साइन की टर्म्स ऐड हो रही हैं, इसलिए मैं फॉर्मूला यूज़ करूँगा यहाँ पे sine x plus sine y का। इस केस के लिए x की वैल्यू होगी सेवन एक्स, वाई की वैल्यू होगी फाइव एक्स, तो ये सॉल्व करके कुछ ऐसे आ जाएगा। इस केस के लिए x की वैल्यू होगी नाइन एक्स, वाई की वैल्यू होगी थ्री एक्स, ये सॉल्व करके कुछ ऐसा आ जाएगा। इसे हम फर्दर सॉल्व करें तो ये आ जाएगा मेरा कुछ ऐसे। अब हम डिनोमिनेटर सॉल्व करते हैं। डिनोमिनेटर हमारा कुछ ऐसे है। यहाँ पे हम नोटिस करें मेरे कॉस की टर्म्स ऐड हो रही हैं, तो मैं फॉर्मूला यूज़ करूँगा cos x plus cos y equal to this. इस केस के लिए x की वैल्यू होगी मेरी सेवन एक्स, वाई की वैल्यू होगी फाइव एक्स, ये सॉल्व करके कुछ ऐसे आ जाएगा। इस केस के लिए x की वैल्यू होगी मेरी नाइन एक्स, वाई की वैल्यू होगी थ्री एक्स, ये सॉल्व करके कुछ ऐसा आ जाएगा। इसे हम फर्दर सॉल्व करें तो ये आ जाएगा मेरा कुछ ऐसे। अब यहाँ पे हम एल एच एस निकालते हैं। ये मेरा कुछ ऐसे था, न्यूमरेटर की और डिनोमिनेटर की वैल्यू पुट करता हूँ तो ये कुछ ऐसा आ गया। नोटिस करो यहाँ पे टू और टू कैंसिल हो गए, ये cos x plus cos three x cancel हो गए, बचेगा ऊपर साइन और नीचे कॉस, यानी sine by cos, sine by cos मेरा टैन होता है और एंगल यहाँ पे सिक्स एक्स है, तो यहाँ पे आएगा टैन सिक्स एक्स, ये मेरे आर एच एस के इक्वल है, तो एल एच एस और आर एच एस इक्वल आ गए, हेंस प्रूव्ड।